दिल्ली के अलीपुर में नेशनल हाईवे पर बने अनमोल फार्म हाउस में लगी बड़ी आग। फार्म हाउस में काफी एरिया में होता है साज सज्जा और बड़ी मात्रा में पांडाल लगाए गए थे। अचानक लगी आग में बड़ा हादसा होने से टला धू धू कर जला पूरा फार्म हाउस का पांडाल। गनीमत रही कि कार्यक्रम के दौरान ये आग नहीं लगी। किसी कार्यक्रम के दौरान ये आग लगती तो हो सकता था बड़ा हादसा, जा सकती थी सैकड़ों जिंदगी। फिलहाल दमकल विभाग की 10 गाड़ियों ने आग पर काबू पा लिया है और कूलिंग का काम जारी है। धू धू कर जलता हुआ यह है दिल्ली के अलीपुर में बना अनमोल फार्म हाउस। अनमोल फार्म हाउस के पंडाल में आज दोपहर को अचानक ये भयंकर आग लगी। इस आग में पूरा पंडाल जलकर खत्म हो गया। दमकल की 10 से ज्यादा गाड़ियों ने मशक्कत के बाद इस आग पर काबू पाया। गनीमत रही कि ये पंडाल तो तैयार था, लेकिन दिन के वक्त यहाँ पर कोई कार्यक्रम नहीं था। यदि कार्यक्रम के दौरान यहाँ आग लगती तो बड़ी संख्या में जानें भी जा सकती थी। आग ने कुछ ही देर में पूरे पांडाल को अपनी चपेट में ले लिया। पांडाल में कागज और कपड़े और थर्मोकोल का ज्यादा यूज होने के कारण आग को फैलने में वक्त नहीं लगा। कुछ ही मिनट में आग ने पूरे पंडाल को अपनी चपेट में ले लिया। फार्म हाउस के पंडाल में आग थी, इसलिए कोई जान का हादसा न हो, इस कारण कैट्स एम्बुलेंस भी मौके पर तुरंत पहुंची और आग के दौरान मौके पर मुस्तैद रही। गनीमत रही कि जो मजदूर यहां काम कर रहे थे वह सभी आग लगते ही बाहर आ गए, वरना हादसा इससे भी बड़ा हो सकता था। लेकिन इस हादसे में लाखों रुपए का पांडाल जलकर राख हो गया है और आग किस कारण लगी है जांच का विषय है। फिलहाल ये काम फायर विभाग जांच करेगा कि फायर मानकों का पालन किया गया था या नहीं किया गया, फायर की कोई परमिशन थी या नहीं, ये बाद में जांच का विषय है। फिलहाल दमकल की गाड़ियां आग की लपटें बुझाने के बाद आग को ठंडा करने में लगी हुई है। लेकिन इस तरह फार्म हाउस में आग लगना बड़े सवाल खड़े करता है, क्योंकि आखिरकार सैकड़ों लोगों की जिंदगी का सवाल होता है। जरूरत है फार्म हाउसों के कार्यक्रमों में इस तरह के फायर के नियमों को लेकर कोई कोताही नहीं बरती जाए और पूरी तरह से पालन किया जाए, क्योंकि शादी के कार्यक्रम में या किसी दूसरे कार्यक्रम में इन फार्म हाउसों में आने वाले लोगों की संख्या सैकड़ों में नहीं बल्कि हजारों में होती है। फिलहाल Alipur थाना पुलिस और फायर विभाग पूरे मामले की जांच में जुटे हैं। दिल्ली के अली।